स्टूडेंट्स, तो आज हम स्टार्ट करेंगे सेक्स लिंकेज, लिंगी सहलग्नता से। जब सहलग्न जीन हमारे लिंगी गुणसूत्रों पर पाए जाते हैं तो इसे लिंग सहलग्नता कहा जाता है। ये हम सभी जानते हैं कि हमारे पास में दो प्रकार के गुणसूत्र हैं, एक है कायिक गुणसूत्र और दूसरे है लिंगी गुणसूत्र, जैसे कि मेल में एक्स वाई, फीमेल में एक्स एक्स। तो ऐसे गुणसूत्रों को हम सेक्स क्रोमोसोम कहते हैं। तो जब सेक्स क्रोमोसोम पर सहलग्न जीन उपस्थित होंगे तो वो होगी लिंगी सहलग्नता, और जब कायिक गुणसूत्रों पर सहलग्न जीन उपस्थित होंगे तो वो होगी कायिक सहलग्नता। अब दोनों में अंतर कैसे पता लगेगा कि यह हमारे सेक्स क्रोमोसोम पर उपस्थित सहलग्नता है और ये कायिक गुणसूत्र पर उपस्थित सहलग्नता है, इसमें हम अंतर कैसे करेंगे, कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे? तो जब हम कायिक सहलग्नता की बात करते हैं और वहां पर व्युत्क्रमानुपाती क्रॉस करवाते हैं, व्युत्क्रमानुपाती क्रॉस जिसे हम रेसिप्रोकल क्रॉस कहते हैं। रेसिप्रोकल क्रॉस आप जानते हैं ना कि यहाँ पर ए और बी का क्रॉस करवाओ या बी या ए का क्रॉस करवाओ, आपको रिजल्ट तो दोनों में सेम ही मिलेंगे। तो इस प्रकार के क्रॉस को कहा जाता है रेसिप्रोकल क्रॉस। तो जब हम कायिक गुणसूत्रों पर कायिक गुणसूत्रों पर रेसिप्रोकल क्रॉस करवाते हैं तो हमें यहाँ पर समान ही रिजल्ट प्राप्त होते हैं। जो भी रिजल्ट हमें प्राप्त होगा हमको हर बार वही सेम रिजल्ट यहाँ पे प्राप्त होंगे। तो जो रिजल्ट यहाँ पे हमें प्राप्त होते हैं वो सेम होते हैं। लेकिन जब हम लिंगी गुणसूत्रों की बात करते हैं, हमारे जो सेक्स क्रोमोसोम है, सेक्स क्रोमोसोम पर सेक्स क्रोमोसोम पर जो सहलग्न जीन होते हैं, सहलग्न जीन होते हैं, और इन सहलग्न जीन का जब रेसिप्रोकल क्रॉस करवाते हैं, रेसिप्रोकल क्रॉस करवाते हैं तो हमें रिजल्ट सेम प्राप्त नहीं होते, हमें कुछ अलग प्राप्त होते हैं। यहाँ पर रिजल्ट आपको अलग प्राप्त होंगे। रिजल्ट क्या प्राप्त होंगे? अलग प्राप्त होंगे। जैसे कि ड्रोसोफिला का ही उदाहरण ले लेते हैं। ड्रोसोफिला का हमने आंखों के कलर की बात की थी। ड्रोसोफिला में दो प्रकार के आंखों का कलर है, एक सफेद है और एक लाल है, सफेद है और एक लाल है। तो हमने यहाँ पे क्रॉस करवा के देखा, हमने फीमेल ली है लाल आंखों वाली, लाल आंखों वाली फीमेल ली है, और यहाँ पे लिया है मेल, और मेल है सफेद आंखों वाला, सफेद आंखों वाला। तो लाल आंखों का कलर जो कि प्रभावी है, तो यहाँ पर लाल आंखों वाली फीमेल हमने ली है और मेल लिया है सफेद आंखों वाली। और जब इनके मध्य हमने क्रॉस करवाया तो इनसे प्राप्त सभी संतति हमें रेड आई वाली मिली है, लाल आंखों वाली मिली है। इनसे प्राप्त सभी संतति हमें लाल आंखों वाली मिली है। तो ये तो हमने ये क्रॉस करवा दिया। अब इसका हम रेसिप्रोकल क्रॉस करवा देते हैं। रेसिप्रोकल का मतलब उल्टा कर देते हैं। तो देखो इसका उल्टा क्रॉस जब हम करवाएंगे, रेसिप्रोकल क्रॉस हम यहाँ पे करवाते हैं इसका, तो हमें ये रिजल्ट बिल्कुल अलग प्राप्त होगा। कैसे प्राप्त होता है देखिए, यहाँ पर जो फीमेल है ये हमने ले ली व्हाइट आई वाली, सफेद आंखों वाली फीमेल ले ली। सफेद आंखों वाली फीमेल का मतलब एक्स डब्ल्यू और एक्स डब्ल्यू, ठीक है। और जो मेल हमने लिया है इस बार, ये हमने रेड आई वाला ले लिया है, रेड आई वाला ये मेल ले लिया, ठीक है। रेड आई मतलब लाल आंखों वाला हमने मेल ले लिया। इनके मध्य जब हम क्रॉस करवाते हैं तो हमें क्या रिजल्ट प्राप्त होंगे, ये देखिए यहाँ पर एक्स डब्ल्यू और एक्स प्लस, ठीक। फिर इसका इससे करवाएंगे तो एक्स डब्ल्यू और वाई, फिर इसका इससे करवाएंगे तो एक्स डब्ल्यू और फिर यहाँ पे एक्स डब्ल्यू फिर एक्स प्लस, ठीक। और इसका इससे तो एक्स डब्ल्यू और वाई। तो आप देख रहे हो कि हमें किस प्रकार के रिजल्ट यहाँ पे मिल रहे हैं। ये कौन सा होगा, रेड आई वाला होगा, ये कौन सा होगा, व्हाइट आई वाला, ये कौन सा होगा, रेड आई वाला, और ये कौन सा होगा, व्हाइट आई वाला। तो क्या यहाँ पे सभी के सभी रेड आई वाले मिले हमको? नहीं मिले। तो जब सहलग्न जीन सेक्स क्रोमोसोम पे प्राप्त होते हैं, सेक्स क्रोमोसोम पर उपस्थित होते हैं, तो इसे कहा जाता है लिंग सहलग्नता। और इनके जो रेसिप्रोकल क्रॉस हम करवाते हैं तो रेसिप्रोकल क्रॉस करवाने पर हमें डिफरेंट रिजल्ट प्राप्त होते हैं, सेम प्राप्त नहीं होते। लेकिन यदि कायिक गुणसूत्र पर सहलग्न जीन उपस्थित है तो उनका आप रेसिप्रोकल क्रॉस करवा लीजिए, आपको सेम रिजल्ट ही प्राप्त होगा, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर लिंग सहलग्नता के प्रकार हम देख लेते हैं, जिसमें पहले हम बात करेंगे एक्स सहलग्नता। देखिए, जब सहलग्न जीन एक्स गुणसूत्र पर उपस्थित हो तो इसे हम कहेंगे एक्स सहलग्नता। जब सहलग्न जीन एक्स क्रोमोसोम पर उपस्थित होता है तो इसे हम कहते हैं एक्स सहलग्नता। तो देखिए, कायिक लक्षणों की जीन, ये जो जीन होती है ये कायिक लक्षणों की है, लेकिन यह एक्स गुणसूत्र पर पाई जाती है। जैसे कि एक्स सहलग्नता के उदाहरण, ड्रोसोफिला का उदाहरण हम देख चुके हैं, ड्रोसोफिला के आंखों का रंग। तो ड्रोसोफिला के आंखों का रंग एक्स सहलग्न जीन के द्वारा नियंत्रित होता है। और इसके लिए हमने जो यहाँ पर जीनोटाइप लिखे हैं वो कैसे लिखे हैं, तो ड्रोसोफिला के लिए जब हम फीमेल की बात करते हैं तो ड्रोसोफिला में फीमेल के लिए तीन यहाँ पे रिजल्ट हमको प्राप्त होने वाले हैं। एक तो यहाँ पर वाइट वाइट, दूसरा है आ, ये तो होगा रेड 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 आई, ठीक है, समयुग्मजी, ये वाइट आईज, ये भी समयुग्मजी, और ये यहाँ पर प्लस और डब्ल्यू, ठीक है। तो यहाँ पर ये भी क्या होगी, हेट्रोजाइगस बट रेड आई वाली, ठीक है, हेट्रोजाइगस रेड आई वाली। तो तीन प्रकार के यहाँ पर इसके जीनोटाइप है फीमेल में। मेल की बात करें तो मेल में यहाँ पर कितने प्रकार के प्राप्त होते हैं, देखिए एक्स वाई और एक्स वाई। तो एक्स वाई प्लस और डब्ल्यू, अगर प्लस है तो रेड आई वाला मेल है और डब्ल्यू है तो व्हाइट आई वाला मेल है। तो ये इसके जीनोटाइप होते हैं और हमें इसी प्रकार के जीनोटाइप बनाकर इसके क्वेश्चंस को सॉल्व करना होता है। तो पहला उदाहरण था ड्रोसोफिला के आंखों का रंग। दूसरा है हीमोफीलिया। हीमोफीलिया के लिए भी सेम होगा। अगर हीमोफीलिया नॉर्मल है, हीमोफीलिया के लिए नॉर्मल है फीमेल, फीमेल के लिए क्या बनाएंगे देखिए, हाँ, तो हीमोफीलिया में अगर फीमेल है तो अगर नॉर्मल फीमेल है, नॉर्मल के लिए लिखेंगे x प्लस एक्स प्लस। अगर ये डिजीज है, इसको डिजीज ले लेते हैं, तो डिजीज है तो एक्स एच एक्स एच। अगर ये कैरियर है तो एक्स प्लस एक्स एच, ये कैरियर है, वाहक है। तो वाहक के लिए देखिए क्या यहाँ पर साइन हमने लिया है, ये ध्यान रखना है। उसी तरह से रोगी के लिए बात करेंगे तो रोगी के लिए नॉर्मल है तो एक्स प्लस वाई, और अगर ये रोगी नर है तो ये हीमोफिलिक नर हुआ। इस प्रकार के हमें गेमिट सी जो हमने बनाए हैं, जीनोटाइप ये बनाना हमको आना चाहिए, ठीक। अब हम बात करते हैं यहाँ पर कलर ब्लाइंड की। चलिए कलर ब्लाइंड की बात करें उससे पहले एक इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पर देख लेते हैं कि जब एक्स एच एक्स एच प्रकार की मादा भ्रूण अवस्था में ही मर जाती है, यदि हमें इस प्रकार का जीनोटाइप प्राप्त होता है तो ऐसी मादा भ्रूणावस्था में ही मर जाती है, ये हमको ध्यान रखना है। लेकिन अगर ये हेटेरोजाइगस कंडीशन है तो फिर ये वाहक की तरह कार्य करती है। तो क्योंकि समयुग्मजी अवस्था में लीथल जीन की अभिव्यक्ति, लीथल जीन क्या होता है, देखिए डेथ कोजिंग जीन को हम लीथल जीन कहते हैं। एक ऐसा जीन जो कि डेथ कोजिंग है तो इसे हम कहेंगे लीथल जीन। उसी प्रकार से हम बात करते हैं वर्णांधता। अब वर्णांधता के लिए क्या हम यहाँ पर जीनोटाइप बनाने वाले हैं, तो अगर फीमेल है तो फीमेल में यहाँ पर नॉर्मल फीमेल है तो X प्लस एक्स प्लस, इसी प्रकार से आप बनाइए। अगर कैरियर है तो कैरियर के लिए X प्लस और XC, XC, ठीक। और अगर ये डिजीज्ड है, डिजीज्ड है तो XC XC ये है। और नर के लिए कैसे बनाएंगे, तो नर है तो उसमें X और X प्लस वाई ये नॉर्मल है और एक्स सी वाई ये डिजीज्ड है। इस प्रकार से वर्णांधता कलर ब्लाइंडनेस के लिए हम जीनोटाइप लिखते हैं। तो यह लिंग सहलग्न अप्रभावी विकार है। ध्यान रखना है कि ये लिंग सहलग्न अप्रभावी विकार है। ये कैसा है? ये अप्रभावी विकार है, ठीक है, अप्रभावी, क्योंकि जब हम बात करते हैं एक्स सहलग्न की, वाई सहलग्न की, तो वहां पे रिसेसिव भी होता है और डोमिनेंट भी होता है। तो जो रोग है वो कौन सी अवस्था में हो रहा है, वो रिसेसिव में हो रहा है या डोमिनेंट में हो रहा है, वो हमें देखना होता है। तो जो वर्णांधता है ये एक्स लिंक्ड है और ये रिसेसिव है। यह विकार लाल, हरे और जो कलर होते हैं लाल मतलब रेड, ग्रीन, ब्लू, इसमें कलर में डिफ्रेंशिएशन नहीं कर पाता जो व्यक्ति है, इसीलिए इसको कहते हैं कलर ब्लाइंडनेस। और इसमें जो कोन्स होते हैं, because cones are responsible for colour, जो कोन्स है वो कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं, तो उसमें त्रुटिपूर्ण होने की वजह से यहाँ पर इसमें आ, जो है किसी भी प्रकार की मिस्टेक हो जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार की जो यहाँ पर डिजीज है ये आती है आपके एक्स सहलग्नता के ऊपर और इसकी वजह से व्यक्ति रंगों में विभेद नहीं कर पाता। दूसरा है डायबिटीज इंसिपिड और स्यूडो रिकेट्सिया, ठीक है। डायबिटीज इंसिपिड, स्यूडो रिकेट्सिया के लिए ध्यान रखते हैं कि ये एक्स लिंक्ड है और ये प्रभावी प्रकार की है। अब हम बात करेंगे वाई सहलग्नता। वाई सहलग्नता वैसे तो कम देखने को मिलती है, लेकिन जब वाई क्रोमोसोम पर सहलग्न जीन उपस्थित होता है तो इसे हम कहते हैं वाई सहलग्नता। उदाहरण के लिए जैसे कि testis determinant factor S R S R Y gene बनाने वाली जो जीन है ये वाई सहलग्न जीन है। हाइपरट्राइकोसिस आपने देखा होगा कि जो पुरुष होते हैं उनके कानों पे बाल आते हैं, तो ये वाई सहलग्नता का उदाहरण है। ऐसे लक्षण जीन जो कि वाई गुणसूत्र पर उपस्थित है, इन लक्षणों की वंशागति केवल नर में ही होती है। ऐसे लक्षण होलेंड्रिक होते हैं, मतलब नर से नर में होगी। ये लक्षण केवल नर में पाए जाते हैं, जैसे कि हाइपोट्राइकोसिस और टीडीएफ।